नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना की राशि को लेकर के। बहुत सारी छात्राओं का स्टेटस जो है अभी ये शो कर रहा है वेटिंग फॉर यूनिवर्सिटी अप्रूवल, यानी कि आपका यूनिवर्सिटी से अप्रूवल होने के लेवल पे पहुंच चुका है। जैसे ही वहां से अप्रूव्ड हो जाएगा, subject for availability of fund show करेगा, या फिर उसके बाद इन प्रोसेस आपका शो करेगा, या रेडी फॉर पेमेंट शो करेगा। तो इन सभी स्टेटस में से कुछ एक स्टेटस आपको जो है फाइनल स्टेटस में शो करता हुआ नजर आएगा, तो आपको इंतज़ार करना है। रही बात कि आपके जो कुछ सवाल आए थे 2020 से 23 सेशन की बहुत सारी छात्राएं जो कि बिहार विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर की हैं, अभी स्नातक उत्तीर्ण करके बैठी हुई हैं, पिछले छः महीने से उनका रिजल्ट आया पड़ा है, लेकिन उनके अभी मार्कशीट नहीं मिले थे, मार्कशीट नंबर अलॉट नहीं हुए थे, जिसके वजह से उनका मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के राशि वाले पोर्टल के ऊपर नाम ऐड नहीं हुआ था। तो इनका कब से आवेदन स्टार्ट होगा ये भी हम इस वीडियो में बताएंगे। साथ ही आपके कुछ कमेंट्स आए हैं, इसको लेकर के भी जो हम रिप्लाई इस वीडियो में देने वाले हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखते रहिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करने की कोशिश करिएगा और अपने तमाम उन दोस्तों तक पहुंचाने की कोशिश करिएगा जिनको इस योजना का लाभ इस वर्ष मिलने वाला है। 2024 में जो है 2019 से 22 सेशन बिहार विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर की छात्राएं या फिर एल एन एम यू की छात्राएं जो कि प्रमोटेड हो गई होंगी, या फिर पाटलिपुत्रा या फिर पटना यूनिवर्सिटी या फिर बिहार की जो भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटीज़ है, ओपन यूनिवर्सिटी की अगर हम बात करें तो उनको भी इस योजना का लाभ मिलेगा। महात्मा गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी की छात्राएं भी जितनी अभी शेष बची होंगी जो कि आवेदन नहीं कर पाई होंगी, उनको भी इस योजना का लाभ मिलेगा। पचास हज़ार रुपये आपके खाते में पहुंच जाएगा। लेकिन कैसे पहुंचेगा, तो इसके लिए कुछ प्रोसेसेस है जो कि आपको फॉलो करने होंगे। पहले हम बात कर लेते हैं आपके कुछ कमेंट्स को लेकर के। तो देखिए, जो भी छात्राएं ये पूछ रही हैं कि हमने एक बेरोजगारी भत्ता ले लिया है डीआरसीसी से, तो क्या इस योजना का लाभ मिलेगा? तो जी हाँ मिलेगा। बेरोजगारी भत्ता से इस scholarship को किसी भी तरीके का जो है फ़र्क नहीं पड़ता है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। रही बात, आप स्नातक उत्तीर्ण हो चुकी है, आपकी विवाह जो है हो चुकी है, तो क्या आपको इस योजना का लाभ मिलेगा? तो जी हाँ मिलेगा, बशर्ते आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सही पूर्वक होने चाहिए। रही बात की छात्राएं कह रही हैं कि हमारे आधार कार्ड के ऊपर तो हस्बैंड का नाम चढ़ चुका है, तो क्या उससे कोई प्रॉब्लम होगा? जी नहीं। अगर एड्रेस चेंज हो गया है तो आपका वो एड्रेस बिहार का ही होना चाहिए, मतलब आपको ये प्रूव करना होगा कि आप बिहार राज्य के ही निवासी हैं, तो आपको निवास प्रमाण पत्र भी लगाना पड़ेगा। तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी आपको बनवाना पड़ेगा जो कि करंट ईयर का होना चाहिए। 2022, 23 और 24 में अगर बनवाई हो तो ये मान्य होगा। उससे पहले का अगर आपका ये सर्टिफिकेट होगा तो आपको ये वैलिड नहीं माना जाएगा, और अगर आप अपलोड करती भी है तो हो सकता है वो मे बी रिजेक्ट हो जाए। ठीक है, तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको करंट ईयर का ही बनवाना पड़ेगा। 22, 23, 24 का चलेगा, मैंने आपको ये क्लियर बता दिया है। साथ ही आपका बैंक अकाउंट जो है वो आधार से सीडेड होना चाहिए, यूआईडीएआई के वेबसाइट पे सीडेड होना चाहिए, तभी जो है आपके बैंक खाते में पचास हज़ार की राशि जाएगी। इसको चेक करने के लिए भी हम प्रोसेस बताएंगे इसी वीडियो में। आप फिलहाल जो इंस्ट्रक्शंस दिए जा रहे हैं, जो बातें बताई जा रही है उसको ध्यान में रखिएगा। रही बात जो भी छात्राएं अभी रिसेंट में उत्तीर्ण हुई हैं 2020 से 23 सेशन बिहार विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर की, आप लोगों के लिए एक नोटिस निकाला जाएगा जिसमें आपको ये कहा जाएगा कि आपका मार्कशीट जो फाइनल ईयर वाला है उसका फोटोकॉपी, आधार कार्ड का फोटोकॉपी, उसके ऊपर अपना मोबाइल नंबर और अपना जो है पूरा डिटेल्स जो ईमेल आईडी वगैरह बोला जाएगा लिख करके जमा करने के लिए कॉलेज में। कॉलेज आपका एक्सेल शीट में नाम चढ़ाएगी, उसका डायरेक्टली जो है आपका यूनिवर्सिटी चला जाएगा, वहाँ पे पोर्टल के ऊपर फिर अपलोड किया जाएगा आपका नाम, ठीक है। तो जा कर के आपका वहाँ पे नाम पॉपअप होकर के आएगा तो रजिस्ट्रेशन कर पाइएगा, अथवा नाम नहीं आता है तो नहीं कर पाइएगा। तीसरी चीज़ मैं बता दूं आपको कि आपका कॉलेज पोर्टल के ऊपर रजिस्टर्ड होना चाहिए, यानी कि जो मेधा सॉफ्ट पोर्टल है उसके ऊपर अगर आपका कॉलेज लिस्टेड नहीं होगा तो आपको इस योजना का लाभ नहीं मिल पाएगा, यानी पचास हज़ार की राशि आपको नहीं मिल पाएगी। रही बात ओपन यूनिवर्सिटी की, तो ओपन यूनिवर्सिटीज़ का एक ही आपका जो है कोई दिखाएगा कि पटना का है मेन ऑफिस का, तो उसी का नाम दिखाएगा, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो भी सेंटर होगा वहाँ से आपका नाम भेज दिया जाएगा और आपका नाम अपलोड कर दिया जाएगा, वो शो होना शुरू हो जाएगा, तो आप भी रजिस्ट्रेशन कर पाइएगा। महात्मा गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी का जो सीरियल नंबर है वही मार्कशीट नंबर है। तो ये सारा जैसे ही पोर्टल ओपन होगा उसके बाद आपका आवेदन प्रक्रिया जो शुरू हो जाएगा। आप लोग जो आवेदन करिएगा, नाम पहले चेक करिएगा। अभी देखिए आपको हमारे ClickToday वेबसाइट को अपने मोबाइल के ऊपर गूगल पे आकर के ओपन कर लेना है। जैसे इस वेबसाइट को आप ओपन करिएगा, नीचे स्क्रॉल करके आइएगा, यहाँ पे आपको सर्च बार दिखेगा, यहाँ पे आपको मेधा सॉफ्ट सर्च कर लेना रहेगा। यहाँ पे मेधा सॉफ्ट सर्च करके जो है आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है और आपको जो है 29 मार्च वाला पोस्ट जो है ढूंढना है, जो कि यहाँ पे आपको दिखाई देगा। इसके ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। क्लिक करने का जो है आपको आगे टैप करके बढ़ना रहेगा। जैसे ही आप आगे आइएगा नीचे आपको इंपॉर्टेंट लिंक्स दिखेंगे। यहाँ पे आपका नेम चेक लिस्ट, आप अपना यहाँ से नाम चेक कर सकती है, Payment List check कर सकती है। हालांकि मैं Payment List अभी चेक करने के लिए मना ही करूँगा। जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कर लिया वो स्टेटस करिए, चेक स्टेटस पे क्लिक करिएगा और मोबाइल पे डेस्कटॉप साइट ही खोलिएगा, नहीं तो फिर आपका आधा ही स्टेटस शो करेगा, ठीक है। और जिनका आईडी पासवर्ड नहीं आया है तो वो लोग गेट आईडी पासवर्ड पे क्लिक करके कर लीजिएगा। तो कोई एक लिंक हम खोल लेते हैं, यहाँ पे नेम चेक लिस्ट हम ओपन करते हैं और हम यहाँ पे डेस्कटॉप साइट सेलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि डेस्कटॉप साइट पे ही जो है हमारा सारा डिटेल शो करता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पे यूनिवर्सिटी के ऊपर क्लिक करेंगे और लिस्ट ऑफ कॉलेज के ऊपर क्लिक करेंगे। आपका जो यूनिवर्सिटी रहेगा उसको आपको सेलेक्ट करना रहेगा यहाँ से ढूंढ करके, और यहाँ पे सेलेक्ट करके ये ऑल रहने दीजिएगा, सर्च कर दीजिएगा। उसके बाद जो कॉलेज के नाम जो है नीचे आने शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे आप जो अपने कॉलेज का नाम चेक करिएगा, आपके कॉलेज का नाम है या नहीं। अगर होगा तो आपको भी पचास हज़ार की राशि मिलेगी। इसके बाद जो डीबीटी आपको कैसे चेक करना है, तो आप यहाँ पे सर्च बार पे आइएगा, यहाँ पे डीबीटी सर्च करिएगा और इसके बाद जो है आपको नीचे स्क्रॉल करके आना रहेगा। नीचे स्क्रॉल करके आएगा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, ये आपको शो होता नजर आएगा।
इसके बाद जो है नीचे आपको स्क्रॉल करते हुए आना है, इसका लिंक जो है यहाँ पे दिखाई देगा, यहाँ पे लिंक के ऊपर क्लिक करते हुए आप आगे बढ़िएगा और आप अपना आधार लॉगिन करिएगा, यानी कि आधार नंबर से आपको लॉगिन करना रहेगा या फिर यहाँ पे एक आपको आधार सीडिंग का दिख जाएगा, बैंक सीडिंग स्टेटस, इसके ऊपर क्लिक करिएगा, अपना आधार नंबर वगैरह फिलअप करते हुए लॉगिन कर जाइएगा और जो भी अकाउंट आपका लिंक होगा, अगर आधार सीडिंग मैपिंग दिखाई देगा तो उसी अकाउंट को आपको जो है रजिस्ट्रेशन के दौरान देना है। एक बात का खासा ध्यान रखिएगा, जो आपका बैंक अकाउंट होगा वो बिहार राज्य में ही खुला हुआ होना चाहिए और जो बैंक अकाउंट आपका होगा वो डिजिटल नहीं फिजिकल बैंक अकाउंट होना चाहिए। साथ ही आपका इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का भी चलेगा, जनधन खाता भी चलेगा, तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। Aadhaar number captcha code fill करके लॉग इन विथ ओटीपी कर लीजिएगा। लॉग इन करने का दिखाई देगा कि आपका कौन सा बैंक जो है यूआईडीएआई के वेबसाइट से लिंक हुआ पड़ा है। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन तो आपको मिल गए हैं, बशर्ते आपका नाम जब तक ये पोर्टल के ऊपर नहीं आएगा तब तक आप लोग रजिस्ट्रेशन करने के लिए एलिजिबल नहीं है। पोर्टल कब खुलेगा? तो पोर्टल आपका अगले महीने खुलने जा रहा है। इंटरमीडिएट का रिजल्ट बिहार बोर्ड का जैसे ही जारी होगा वैसे ही, वैसे ही अगले तीन दिनों के भीतर जो है पोर्टल को खोल दिया जाएगा और नाम वगैरह ऐड कर दिया जाएगा और उसके बाद आप सभी जो आवेदन कर सकती हैं। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट जो कि आप सभी को देना था, होप सो आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। और मैं आपको यही बोलना चाहता हूँ कि आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उस पर अपना नाम ये सब मिला लेंगे, मैच कर लेंगे। आपका बैंक पासबुक होना चाहिए, ठीक है, और वो अपडेटेड होना चाहिए, आईएफएससी कोड वगैरह अपडेटेड होना चाहिए। बहुत सारी बैंक्स मर्जर हुई थी, बहुत लोगों ने bank passbook up to date नहीं कराया था, तो वो सब करवा लीजिएगा, जिससे कि आपको पैसे मिलने में किसी भी प्रकार की कोई कठिनाइयाँ ना आए। तो आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।